ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कृपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते। नमस्कार, Aaj Ki Khabar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। आदि शक्ति महापर्व शारदीय नवरात्र की शुरुआत 15 अक्टूबर से हो गई है, जो 23 अक्टूबर तक चलेगा। इन 9 दिनों में Maa Durga के 9 स्वरूपों की उपासना पूरे विधि विधान से की जाती है। लोग जागरण कर देवी माँ को खुश करने का प्रयास करते हैं और इस आस्था के पर्व की शुरुआत होती है कलश स्थापना से। तो चलिए, Maa Durga की उपासना में कोई कमी ना रह जाए, कोई विघ्न ना आए, इसके लिए हम आपको बताने जा रहे हैं कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त, ग्रह नक्षत्रों की चाल क्या रहेगी और पूजा का विधान। साथ ही आदिशक्ति Maa Durga के 9 अलग-अलग स्वरूप की महिमा और पूजा की विधि भी जान लीजिए। जगत जननी Maa Durga के यूं तो कई स्वरूप हैं, मगर 9 दिनों में पूजे जाने वाले अलग-अलग स्वरूप को किन मंत्रों और भोग से प्रसन्न कर सकते हैं, ये भी सभी के मन में बड़ा सवाल रहता है। तमाम सवालों का जवाब देने के लिए हमारे साथ मौजूद है पंडित राजेंद्र जोशी जी। पंडित जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है Aaj Ki Khabar पे। तो सबसे पहला सवाल कि Maa Durga के लिए जो 9 दिन समर्पित है, ये जिसे 9 रातों के लिए नवरात्रि कहा जाता है, इसकी महिमा के बारे में सबसे पहले हम जानना चाहेंगे।
तो ऐसा होता है, एक तो हमारी चैत्र नवरात्रि होती है, दूसरी शारदीय नवरात्रि होती है जो आधे वर्ष के बीच में आती छः महीने के बाद। तो इस शारदीय नवरात्रि का महत्व जो है विशेषकर हर मनुष्य के जीवन में होता है कि माता जो है अपनी कृपा हमेशा हमारे ऊपर बनाए रखें।
जी।
और इधर शारदीय नवरात्रि से जो है हम मौसम भी चेंज होते हैं और जो भी चीज़ें हमें अन्न के रूप में यहाँ पे प्राप्त होती हैं, तो शारदीय नवरात्रि का विशेष महत्व है। और शारदीय नवरात्रि में जो है विशेषकर जो है इस बार इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि इस बार जो माता आ रही है वो हाथी पर सवार होकर आ रही है।
जी।
तो जब माता हाथी पर सवार होकर आती है तो उसका विशेष महत्व है और हर राशि के जातकों पर इसका विशेष प्रभाव रहेगा और विशेष कृपा जो है माता की इन नौ दिनों में पूजा करने से उस जातक के ऊपर रहेगी।
नक्षत्रों की चाल क्या होगी, क्या कहते हैं सितारे?
नहीं, इस बार जो ग्रहों के चाल जो है वो सभी बारह राशियों पर उत्तम, क्योंकि माता हाथी पर सवार होकर आ रही है तो उत्तम सभी राशियां जो हैं उनको भरपूर फायदा मिलेगा। जैसे कई राशियां हैं उनको धन बहुतायत में मिलेगा, किसी को विदेश यात्रा का महत्व मौका मिलेगा। किसी जो कर्ज से परेशान है वो उसका कर्ज दूर होगा और कई जिनकी मनोकामनाएं पूर्ण नहीं हो रही हैं उन राशियों के जो है मनोकामनाएं पूर्ण होगी।
जी।
तो इसलिए बारह राशियों में जो है इस बार इस नवरात्रि का विशेष महत्व है।
कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त क्या है? क्योंकि कलश स्थापना से ही इस नवरात्र की पूजा का शुभारंभ होता है, तो इसकी स्थापना का महत्व जानना चाहेंगे।
कल सुबह ब्रह्म मुहूर्त यानी चार बजे से लेकर आठ बजे तक जो है विशेष हुआ है। उसके बाद ग्यारह से लेके शाम को चार बजे तक जो है कलश स्थापना का विशेष मुहूर्त है। तो इस बीच में जो भी कलश स्थापन करता है उसको विशेष फल मिलेगा।
जी, कलश स्थापना क्यों करी जाती है, इसके पीछे की क्या वजह, क्या कहानी है?
देखिए, कलश स्थापना के पीछे जो है हम माता का आवाहन करते हैं और कलश स्थापित करते हैं, उसके ऊपर माता के रूप में जो है नारियल की स्थापना करते हैं ताकि हमारे घर में माता जो है विराजमान है और किसी भी अतिथि को हम बुलाते हैं तो विशेषकर उसको आसन देते हैं। तो माता की स्थापना के लिए हम घट का स्थापन करते हैं और घट के ऊपर जो है आम के पल्लव लगाकर उस पर माता की स्थापना, उनको चुन्नी उन्नी उड़ाकर हम नौ रात्र जो है उन माताओं का पूजन करते हैं।
जी, 15 अक्टूबर से नवरात्र की शुरुआत हो रही है, तो 15 अक्टूबर की सुबह क्या करें जिससे Maa Durga के साथ मां लक्ष्मी का भी घर में वास हो?
हाँ, तो इस इस बार जो है विशेषकर नवरात्रि में जो है सुबह प्रातःकाल उठें और स्नान ध्यान करने के बाद जो है सब लोग, सभी परिवार के लोग उठकर जो है विशेषकर पहले घट लाएं, घट को धोकर जो है उसमें जल, गंगा जल और दूध, दही, घी, शहद और थोड़ा सा नौ जोड़ा लौंग, एक सिक्का, अगर सामर्थ्य हो तो एक सोने का छोटा सा टुकड़ा उसमें डालने के बाद जो है उसके ऊपर आम के पल्लव रखें, थोड़ा दुर्बा डालें, एक हल्दी की गांठ डालें और उसके बाद जो है उसके ऊपर आम के पल्लव रखकर ऊपर चावल या कोई अनाज रख के ऊपर नारियल को सजाकर माता के रूप में स्थापित करें और उनका पूजन करने से जो है मनुष्य की सभी मनोकामनाएं जो है पूर्ण होंगी।
जी। जी, पंडित जी, पूजा की सामग्री में कौन-कौन सी चीजें होनी चाहिए? सामग्री का इंतजाम लोग पहले से करते हैं, तो पूजा में किन-किन चीजों का उपयोग करें और किन-किन चीजों का उपयोग करना वर्जित माना जाता है Maa Durga की पूजा में?
देखिए, विशेषकर जो है माता के पूजा में सूखा नारियल जिस पर हम माता चुन्नी उड़ाकर माता की स्थापना करते हैं और एक कच्चा नारियल जो माता के चरणों में रखते हैं और उसका प्रसाद जो है हम नवे दिन कन्या खिलाने के बाद जो है उस नारियल को तोड़ते हैं और उसका प्रसाद वितरित करते हैं।
जी। जी।
जो नारियल कलश पे रखा जाता है उसको माता मानकर पूजा की जाती है। उसको या तो नौ दिन में विसर्जित कर दे, नवे दिन, दसवें दिन दशहरे के दिन, या फिर उसको छः महीना रखें, अगली नवरात्रि में उसको विसर्जित करें।
जी।
विशेषकर सामग्री की जो बात है, एक कच्चा नारियल, एक सूखा नारियल, जौ, तिल, अक्षत, रोली, माता के श्रृंगार का सामान, माता के वस्त्र और माता की चुनरी और माता को भोग लगाने के लिए मिश्री और लौंग, पान के पत्ते, सुपारी, ये सब चीज़ें जो है माता का पूजन करने से जो है माता प्रसन्न होती है।
जी
विशेषकर इसमें सिंदूर और बिंदी और चूड़ी और चुनरी जो है विशेषकर महत्व रखती है, क्योंकि माता के श्रृंगार की ये सब चीज़ें हैं। क्योंकि माता का जितना बढ़िया श्रृंगार होगा और जितने बढ़िया बढ़िया आभूषणों से माता का पूजन होता है तो माता उतनी ज़्यादा प्रसन्न होती है।
जी, जब पूजा करी जाती है Maa Durga की और जब कलश स्थापना करी जाती है तो जौ भी बोई जाती है, तो इसके पीछे का क्या महत्व है और इसका क्या अर्थ बताया जाता है?
नहीं, जौ बोने का जो अर्थ है कि हम लोग हम अपने क्यारी बनाने के बाद जो है उसमें जौ बोए जाते हैं कि जिस प्रकार जौ बोने से जिस प्रकार का जौ उगता है तो उसी प्रकार की कृपा माता हमारे ऊपर आई है, इस ये दर्शाता है। तो जौ बोने से जो है माता की कैसी कृपा हमारे ऊपर आई, अगर अच्छा जौ उगता है तो माता की विशेष कृपा हमारे ऊपर है, इससे पहचान लगाई जाती है।
जी जी, अखंड ज्योति का नवरात्रि में क्या महत्व होता है, किस तरह से इसे प्रज्वलित करें और नौ दिनों तक इसे अखंड रखें?
देखिए, पहले माता की स्थापना, घट स्थापन करें।
जी।
घट स्थापन के बाद जो है माता स्वास्तिक बनाएं, जहाँ पर भी दिया जलाना है, और उसके ऊपर दीप को रखकर उसमें कलावे या किसी अन्य चीज़ की रुई की बत्ती बनाकर जो है लंबा बत्ती बनाएं और उसको तेल या घी से जिससे भी जलाना, तिल के तेल या घी से जो, जो जिसकी जैसी सामर्थ्य है उसको जलाएं।
जी।
और उसको जलाते समय जो है माता का ध्यान करें कि हे माता, नवरात्रि के आपके जागरण के लिए मैं इस जोत को जला रहा हूँ और माता विशेषकर अपनी कृपा बनाए रखेगा और इसका ध्यान रखेगा। और विशेषकर जो है अगर मनुष्य नौ दिन का दिया जला रहा है तो आसपास ही रहे, रात को उसी कमरे में शयन करे जहाँ अखंड ज्योति जल रही मंदिर में, और उसको बुझने न दे। जो इस प्रकार करता है, अखंड ज्योति का पालन करता है, अखंड ज्योति जिसके घर में नौ दिन दिन रात जलती है और कभी कुछ प्रकार का उसको घर में विघ्न नहीं होता है।
जी, माँ की पूजा में किस चीज का दीपक जलाना काफी शुभ माना जाता है और कपूर से आरती जो करी जाती है उसका क्या महत्व होता है?
देखिए, माता को कपूर और लौंग की आरती विशेषकर प्रसन्न करने वाली होती है, तो माता को घी की आरती भी बना सकते हैं।
जी।
लौंग और कपूर की आरती से माता विशेषकर प्रसन्न होती है और मनवांछित फल देती है।
लाल फूल, लाल चुनरी और सोलह श्रृंगार भी माता को चढ़ाया जाता है, इसका क्या महत्व है?
देखिए, माता के श्रृंगार की ही महत्व है। माता को चूड़ी, बिंदी और काजल, लिपस्टिक और चुनरी, जितना भी सुहागन का सामान है, तो सुहाग का सामान जब माता को चढ़ाया जाता है तो इससे माता विशेषकर प्रसन्न होती है और जो भी इस सुहाग के सामान को चढ़ाता है, माता का श्रृंगार करता है, माता उस पर अपनी विशेष कृपा बनाए रखती है।
जी। जी पंडित जी, अब माँ के नौ स्वरूपों के बारे में भी बात कर लेते हैं। माँ के नौ अलग-अलग स्वरूप हैं, उनकी महिमा के बारे में भी जानना चाहेंगे। सबसे पहला प्रथम दिन जो होता है वो शैलपुत्री का होता है, तो शैलपुत्री का स्वरूप और उन्हें कैसे खुश कर सकते हैं, उनका मंत्र क्या होता है?
हाँ देखिए, प्रथम शैलपुत्री, द्वितीयम ब्रह्मचारिणी, तृतीयम चंद्रघंटेति, कुष्मांडेति चतुर्थकम, पंचम स्कंदमातेति, षष्ठम कात्यायनी, सप्तम कालरात्रि, अष्टम महागौरीति, नवम सिद्धिदात्री हैं। तो जो भी मनुष्य इस नौ दुर्गा का वो करता है, क्योंकि माता को जो प्रथम माता शैलपुत्री है उनको घी का भोग लगाया जाता है और द्वितीय जो ब्रह्मचारिणी उनको चीनी का भोग लगाने से माता प्रसन्न होती है और तृतीय चंद्रघंटा दूध का भोग लगाने से और चतुर्थ कुष्मांडाता मालपुआ का भोग लगाने से प्रसन्न होती हैं और पंचम स्कंद माता केले का भोग लगाने से प्रसन्न होती हैं और षष्ठम कात्यायनी थी शहद का भोग लगाने से और सप्तम कालरात्रि थी गुड़ का भोग और अष्टम महागौरी थे नारियल का भोग और नवम सिद्धिदात्री जो है उसको सफ़ेद तिल का भोग लगाया जाता है।
जी। जी
और इसी प्रकार माता के प्रिय फल हैं, प्रथम दिन अनार, दूसरे दिन सेब, तीसरे दिन केला, तीसरे दिन नाशपाती और पांचवें दिन अंगूर और इसी प्रकार जो है छठे दिन अमरूद, सातवें दिन चीकू और आठवें दिन शरीफा और नौवें दिन संतरे का भोग लगाने से माता जो है विशेष कृपा बनाए रखती है।
जी
और इन्हीं नौ स्वरूपों में माता विद्यमान है। जो भी मनुष्य इन नौ स्वरूपों का ध्यान करता है, नौ दिन अखंड व्रत करता है, नौ दिन अखंड दीप प्रज्वलित करता है, माता को प्रसन्न करता है, उसके परिवार के सभी लोग प्रसन्न रहते हैं और उसकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती।
जी पंडित जी, कई बार हम देखते हैं नवरात्रि आठ दिनों की होती है, कई बार नौ दिनों की होती है। इस बार नवरात्रि आठ दिन की है या नौ दिन की?
नहीं, नौ, पूरे नौ दिन की इस बार नवरात्रि है और विशेषकर माता हाथी पर सवार होकर आ रही हैं, तो ये नवरात्रि बहुत ही उत्तम फलदायक है।
जी जी तो माता शैलपुत्री और ब्रह्मचारिणी चंद्रघंटा माँ के जो तमाम नौ स्वरूप हैं, इनको अलग-अलग वस्त्र अलग-अलग रूप में दिखाया गया है। तो इनको माँ की पूजा करने के लिए भी क्या कुछ अलग वस्त्र धारण करना शुभ माना जाएगा?
हाँ जी।
माँ को जो चुनरी चढ़ाई जाए वो भी क्या नौ दिन अलग-अलग रंगों की चढ़ाई जा सकती है क्या, कि सिर्फ लाल रंग ही शुभ होता है?
नहीं, ऐसा है, पूजन का कभी भी मनुष्य हल्के कपड़े ना पहने और जब भी पूजन करे लाल वस्त्र हो, चटक कलर के कपड़े हों, हल्के रंग के कपड़े ना हो और पूजन के समय लाल रंग का विशेष महत्व है।
जी। जी। जी।
तो माता और चाहे जो पूजन करने वाला व्यक्ति है उसके कपड़े भी लाल और माता की चुनरी जो है वो भी लाल, और इस प्रकार जो भी मनुष्य पूजन करता है लाल कपड़ों पहनकर या अच्छे चटक रंगों के साथ, तो माता उस पर विशेष कृपा बनाए रखती।
जी, आ, हमने बात कर ली है पंडित जी कलश स्थापना को लेकर, अखंड ज्योति को लेकर, लेकिन पूजा में मंत्रों का बहुत महत्व होता है, तो क्या अलग-अलग दिन माँ के अलग-अलग मंत्र पढ़ना ज्यादा लाभदायी होगा या फिर कोई एक ऐसा मंत्र भी है जिसका हम नौ दिन अगर जाप करें तो भी माता खुश हो सकती हैं?
देखिए, माता के अलग अलग स्वरूपों का मंत्र जो है दुर्गा सप्तशती पाठ है और नौ दिन दुर्गा सप्तशती का पाठ करें।
जी।
अगर आप पाठ नहीं करते, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्छे नमः का भी अगर मनुष्य जप करे तो उसकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। और अगर इससे भी मनुष्य अगर हल्का करना चाहते हैं, ओम दुर्गा देव्ये नमः, ओम प्रथम शैलपुत्रे नमः, द्वितीयं ब्रह्मचारिण्ये नमः, तृतीयं चंद्रघंटे ते नमः, चतुर्थ तृतीयं चंद्रघंटेति कुष्मांडेति चतुर्थकम, पंचम स्कंदमातेति, षष्ठम कात्यायनीति नमः, सप्तम कालरात्रे नमः, अष्टम महागौरीति नमः, नवम सिद्धिदात्रे नमः।
जी।
अगर इनका भी खाली जाप करे तो मनुष्य की सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो। अगर पाठ करने के लिए ब्राह्मण उपलब्ध हैं तो नौ दिन पाठ कराएं, नौ दिन अखंड दीप ज्वलित करें और नवे दिन जो है विधि विधान पूर्वक सभी परिवार के सभी लोगों को लेकर जो है हवन इत्यादि करें, माता को भोग लगाएं और भोग लगाने के बाद है कन्याओं को भोजन कराएं, नौ कन्याएं भोजन करें और एक लांगुर भी होना चाहिए।
जी। जी।
और कन्याओं को दक्षिणा आदि देने के बाद जो है उनका Aarti आरती करके जो है इस प्रकार का जो पूजन करता है उसकी सभी कामनाएं माँ भगवती पूरी करती है।
जी, क्या कुछ ऐसा भी होता है जो माँ की पूजा में नहीं चढ़ाना चाहिए, उन्हें भोग नहीं लगाना चाहिए, जो माता की पूजा में वर्जित होता है?
देखिए, माता के पूजन में ऐसा तो कोई चीज़ वर्जित नहीं है, क्योंकि माता को पूरा भोग लगता है। मनुष्य जो है दिन भर पूजन करे, रात को विधि विधान पूर्वक माता को भोग लगाए और भोग लगाने के बाद जो है जो फलाहार करते हैं फलाहार करें, जो भोजन करते हैं भोजन करें। लेकिन क्या है, जब भी नौ दिन माता आती हैं तो उनको सुबह और दोपहर और शाम का भोग लगाएं और अंत में उस प्रसाद को ग्रहण करें।
जी, ऐसा क्या ना करे मनुष्य जिससे माता क्रोधित होती हो? मतलब कौन सी ऐसी बातें हैं जिनका ध्यान रखना चाहिए मनुष्य को ताकि माता क्रोधित ना हो?
देखिए, मनुष्य बड़े भाव से सुबह उठे और स्नान बंदन आदि करके अपने सभी परिवार के बच्चों को, जो भी बड़े बूढ़े हैं उनको भी स्नान स्नान ध्यान कराने के बाद सब लोग विधि पूर्वक इकट्ठा हों और इकट्ठा होकर जो है पूजन करें और पूजन करने से जो है माँ सब पर अपनी कृपा बनाए रखती है। विशेषकर इन नवरात्र के दिनों में जो है मनुष्य अपने किसी के साथ किसी प्रकार का दुर्व्यवहार न करे, किसी के साथ झूठ न बोले और किसी के साथ ऐसा कार्य न करे जो अनुचित हो।
जी।
और क्योंकि इन नौ दिनों में अनुचित कार्य करने से माता का प्रकोप भी झेलना पड़ता है, इसलिए कोई अनुचित कार्य न करे।
जी, तो सबसे महत्वपूर्ण या फिर ध्यान देने वाली बात क्या होती है पूजा के दौरान, किन चीजों का ध्यान देना चाहिए, कौन सी त्रुटि नहीं होनी चाहिए इस पूजा के दौरान? क्योंकि जो भक्त होते हैं बड़े भाव से पूजा तो करते हैं, लेकिन कई बार उनसे भूल चूक हो जाती है, तो उसकी माफी कैसे मांगे?
देखिए, आवाहनम न जानामि न जानामि विसर्जनम पूजा चैव न जानामि क्षमताम परमेश्वरी। हे माता, मैं न पूजा जानता हूँ, न विधान जानता हूँ, न किसी प्रकार का वो जानता हूँ। जिस प्रकार से भी मैंने आपकी पूजा की है, जिस प्रकार से भी आपका भोग लगाया है, माँ उसको आप ग्रहण करिए। और मैं कुछ नहीं जानता हूँ, मैं अबोध बालक हूँ, मुझे क्षमा करिए। इस मंत्र का हमेशा पूजन के बाद जो है माता से क्षमा प्रार्थना करें। तो आप जिस विधान से भी पूजा करते हैं तो उस विधान से माता प्रसन्न होती हैं। और ऐसा मत सोचें कि मैंने ये नहीं किया, ये किया, तो इस प्रकार का कोई विचार न करें।
जी। जी पंडित जी, एक सवाल और है कि हम जब पूजा करते हैं वो किस दिशा में करें? नवरात्र के दौरान जो हम कलश स्थापना करते हैं उसकी दिशा क्या होनी चाहिए?
देखिए, कलश जो है अपने घर के ईशान कोण में स्थापित करें और ईशान कोण जो है आपका पूरब और उत्तर का जो कोना होगा वो ईशान कोण है, तो ईशान कोण में ही कलश स्थापित करें और विधि पूर्वक पहले नीचे मिट्टी और फिर उसमें जौ बोएं, उसके ऊपर जो है कलश घट का स्थापन करें। उस घट में आपको बताया क्या क्या सामग्री डालनी है, थोड़ा दूध, थोड़ा घी, थोड़ा गंगा जल, शहद और थोड़ा सोना, एक सिक्का, हल्दी की गांठ और नौ जोड़े लौंग और इसी प्रकार सब सामग्री उसमें डालने के बाद जो है उसमें ऊपर आम के पल्लव रखें और ऊपर जो है सकोरे में चावल भरकर नारियल को बढ़िया सजाकर जो है उसके ऊपर स्थापित करें और माता का आवाहन करके नौ दिन तक उसका पूजन करें और नवे दिन जो है हवन इत्यादि करने के बाद दसवें दिन उसका विसर्जन करें।
जी। जी, घट स्थापना के दौरान जब हम माता का आवाहन करते हैं तो क्या उस वक्त कोई मंत्र है जिससे हम माता का आवाहन कर सकते हैं, या फिर उस वक्त कोई मंत्र ऐसा जो हमें दोहराना चाहिए?
देखिए, हर मनुष्य माता के मंत्र जो सरल हैं, जैसे सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरणे त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते, इस प्रकार के छोटे मंत्र जो हर मनुष्य को याद होते हैं, उन मंत्रों से माता को आवाहन करें। अगर नहीं है तो आप घर में ब्राह्मण बुलाएं और विधि पूर्वक जो है उनसे घट स्थापन करवाएं और माता का नित्य नौ दिन पाठ करवाएं और अंत में हवन इत्यादि के बाद जो है ब्राह्मण को विदा करें। और इस प्रकार जो मनुष्य कर सकते हैं वो करें, और जो नहीं कर सकते हैं तो अब माता के जो भी मंत्र उनको याद हैं उनसे माता का आवाहन करें और माता को बुलाएं और उनकी सेवा करें।
जी, नवरात्रि के दौरान क्या यात्रा की जा सकती है? कई बार ऐसे हमारे बड़े बुजुर्ग होते हैं जो यात्रा करने की मनाही करते हैं, तो क्या यात्रा की जा सकती है?
नहीं, यात्रा मना करने के पीछे जो कारण है कि अगर आप नौ दिन के व्रत हैं तो यात्रा के समय या तो आदमी भोजन ना करे, क्योंकि आप बाहर भोजन करेंगे उसमें प्याज लहसुन इत्यादि अच्छी चीज़ों से ना बना हो तो इससे क्या होता है, माता नाराज़ होती हैं।
जी जी
तो अगर आप व्रत रख रहे हैं और शुद्ध भोजन नहीं कर रहे तो उस व्रत का कोई मतलब नहीं रह जाता है। इसीलिए जो है हमारे बड़े बूढ़े जो है यात्रा के लिए मना करते हैं।
जी, अब हमने पूजा की बात तो कर ली है, लेकिन पूजा का समापन कैसे होगा और इसमें यज्ञ हवन की क्या महत्वता होती है?
देखिए, जब हम कोई भी कार्य करते हैं और उसका अनुष्ठान जो है यज्ञ द्वारा ही होता है, उसकी पूर्णाहुति जो है यज्ञ द्वारा ही होती है।
जी
तो हम जो नौ दिन के व्रत रख रहे हैं, नौ दिन माता की उपासना कर रहे हैं और नवे दिन जो है यज्ञ के द्वारा हम जो भी सामग्री है, जो भी माता का भोग है, वह अग्नि के द्वारा माता तक पहुंचाते हैं।
जी।
और यज्ञ करने का विधान इसीलिए किया गया है कि हमारे द्वारा दी हुई वस्तु जिस भगवान का भी हम पूजन कर रहे हैं उन तक पहुंचे, तो यज्ञ द्वारा ही यह संभव है। तो इसीलिए नवे दिन जो है विधि विधान पूर्वक यज्ञ करें और यज्ञ के माध्यम से जो हमारी दी हुई वस्तु है, जो हमारे दिया हुआ भोग है, वो माता तक पहुंचे, इसलिए हवन करना बहुत जरूरी है।
जी पंडित जी, लोग अपने घरों पे स्थापना करते हैं इस कलश की, साथ ही साथ माँ का आगमन भी करता होता है और माँ को बुलाया जाता है। लोग अपने व्यावसायिक स्थान पर भी आगमन चाहते हैं और इसके लिए वहां पर भी कलश की स्थापना करते हैं। अब कई पंडाल भी लगते हैं, तो क्या सब जगह अलग-अलग तरह से माता को बुलाया जाता है, अलग-अलग तरह से कलश स्थापना होती है या एक ही विधि होती है?
नहीं, सब जगह कलश स्थापना का एक ही विधान है, ऐसा कहीं नहीं है कि कलश अलग अलग विधान है, क्योंकि सनातन धर्म में जो भी मंत्र हैं, जो भी चीज़ें हैं, वो एक सोच समझकर बनाई गई हैं और एक विधान से बनाई गई हैं।
जी।
इसलिए जो है विधि विधान पूर्वक जो है घट स्थापन करें, चाहे अपने व्यवसाय में कर रहे हैं, चाहे अपने घर में कर रहे हैं, तो सबसे बढ़िया है जब भी आप पूजन करें तो आपका भाव बड़ा शुद्ध होना चाहिए।
जी।
और जिस समय पूजन करें आपको जो है माता को जो है प्रसन्न करने के लिए जो है उस समय आप केवल माता के चरणों का ध्यान करें और आपका ध्यान जो है सांसारिक माया मोह से दूर होना चाहिए।
जी, हम पूजा तो कर लेते हैं, हवन करके नवरात्रि की पूजा का समापन भी कर देते हैं, लेकिन जो हमने कलश स्थापित किया होता है, जो जौ बोई होती है, उनका क्या किया जाए?
देखिए, दसवें दिन जो है, दसरे के दिन जो है नौवें दिन हवन के बाद जो है उस कलश को हिला दिया जाता है, माता को जो है कलश से हल्का हिला दिया जाता है और उसके बाद दसवें दिन जो है उस जौ को काटा जाता है और काटने के बाद सभी देवताओं को चढ़ाया जाता है और उसके बाद जो है आशीर्वाद स्वरूप अपने परिवार के जो भी लोग हैं सबको आशीर्वाद स्वरूप वो जौ उनके सिर में रखे जाते हैं।
जी।
और उसके बाद जो बचा हुआ जौ है, जो भी घट हमने स्थापन किया है, अगर माता को चाहें तो अपने मंदिर में रखें छः महीने के लिए अगले नवरात्रि तक, नहीं तो दसवें दिन जो है जितना भी सामग्री है उसका विसर्जन करें।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। तो हमें पंडित जी ने बताया कि किस तरह से हम कलश स्थापना कर सकते हैं, किस तरह से हम नौ दिन माँ के नौ स्वरूपों की पूजा कर सकते हैं और दसवें दिन हम इस जो कलश स्थापना करी थी इसका और जो जौ बोए थे उनका क्या किया जाए, किस तरह से इनका विसर्जन किया जाए, सोलह श्रृंगार का क्या महत्व होता है जो हम माता को चढ़ाते हैं, सोलह श्रृंगार, फल फूल, ये सब जो माता को अर्पित करते हैं, इन सब का महत्व, साथ ही किस दिन के अनुसार कौन सा फल और कौन सा प्रसाद हमें भोग लगाना चाहिए, तमाम चीजें पंडित जी ने हमें बताई। उम्मीद करते हैं कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी और आप अपनी पूजा को पूरे विधि विधान के साथ संपन्न कर पाएंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, आप देखते रहिए AajKiKhabar।